नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर। मेरे साथ आज जुड़े हुए हैं jivesh mishra जी, जो कि श्रम संसाधन मंत्री हैं। सर, बिहार में जो 19 लाख जो रोजगार है उसका क्या होगा?
बिहार में 19 लाख रोजगार देने का हम लोगों ने इस चुनाव में वादा किया था। 20 के अक्टूबर नवंबर में चुनावी यात्रा के दरमियान हम लोगों ने वादा किया था और बिहार की जनता हम लोगों को आशीर्वाद देकर सरकार 20 के नवंबर में दिसंबर में बना दिया। तो अगले पाँच साल का जो हम लोगों को बिहार की जनता ने आशीर्वाद दिया है, तो पाँच सालों में हम लोगों ने 19 लाख रोजगार का वादा किया है। और एकदम बिहार की जनता को भरोसे के साथ मैं कहना चाहता हूँ कि अगले पाँच वर्षों में हम लोग 19 लाख रोजगार बिहार के अंदर खड़ा करेंगे। और आपको बताते हुए मुझे खुशी हो रही है कि अगर सभी विभागों का बिहार सरकार के अंदर अभी वैकेंसी देख लें, शिक्षा के क्षेत्र में देख लें, स्वास्थ्य के क्षेत्र में देख लें और अन्य विभागों का देख लें, तो लगभग ढाई लाख सरकारी क्षेत्र में अभी रोजगार दिख रहा है, नौकरी दिख रही है। और आने वाले दिनों में जो स्किल डेवलपमेंट के माध्यम से बड़े पैमाने पर यूथ को नौकरी देने की, उनको रोज़गार देने की, रोज़गार देने वाला बनाने की चिंता भी बिहार की सरकार कर रही है। तो हम समझते हैं जो हम लोगों ने जो वादा किया है उन्नीस लाख का, वह कोई ज़्यादा नहीं है। हर हालत में इस लक्ष्य को हम लोग अगले पाँच वर्ष में पूरा करेंगे।
सर, आपने कहा कि हम लोग इतना रोजगार दिए हैं। आपको मैं बता दूं कि शायद आपको वो मालूम भी ना हो कि अभी BSSC के जो अभ्यर्थी हैं वो 2014 का ही वैकेंसी है और लगातार वो आंदोलन करते जा रहे हैं एक ही वैकेंसी को लेकर।
नहीं, कोई भी अभ्यर्थी, कोई भी अभ्यर्थी अगर आंदोलन कर रहे हैं, कई बार कई वैकेंसी के पीछे कतिपय परेशानियां भी होती है।
ये रोजगार कैसा रोजगार?
अब कोई वैकेंसी निकला, कुछ लोग कोर्ट चले गए। अब कोर्ट में जाने के बाद माननीय कोर्ट के कोर्ट का जब तक जजमेंट नहीं आता है, उसमें सरकार कोई स्टेप नहीं उठा सकती है। तो जब हम पचास सौ प्रकार की वैकेंसी लाते हैं राज्य हित में, जनहित में, छात्र हित में, तो कई बार एक दो में इस प्रकार का व्यवधान भी उत्पन्न हो जाता है। तो इसलिए इसको एक को कोट करते हुए कि कैसा रोजगार, रोजगार तो हम ही ने दिया है। बिहार की सरकार अभी जितनी तनख्वाह बांट रही है बिहार के अंदर, उसका आधे का बजट नहीं बनाती थी पुरानी सरकार 2005 के पहले। तो इन विषयों में नहीं जाना है। कुल मिलाकर के हम लोगों ने जो वादा किया है उसकी झलक में दिखा दिया कि एक साल में हम लोग ढाई लाख लगभग सरकारी क्षेत्र में रोजगार लेकर, नौकरी लेकर आ रहे हैं। और प्राइवेट सेक्टर के अंदर भी अगर आप ईपीएफओ का इंडेक्स देखें तो पिछले दो वर्षों में हम लोगों ने दो लाख अंठावन हज़ार लोगों को प्राइवेट सेक्टर में कोरोना काल में भी जॉब देने का काम किया है। नए लोग ईपीएफओ इंडेक्स में अपना पीएफ कटवा रहे हैं, इसका मतलब उनको जॉब मिला तो पीएफ कटवा रहे हैं। तो इस प्रकार जो जॉब सृजन का काम है वो बिहार की सरकार बखूबी कर रही है। और हम लोग अपने विभाग के माध्यम से भी नए लड़कों को, नए लोगों को स्किल डेवलपमेंट करके उनका प्लेसमेंट कैसे हो, उनको रोज़गार कैसे मिले, न सिर्फ वो रोज़गार लेने वाले मिले, कुछ लोगों को रोज़गार दे भी, इस दिशा में भी सकारात्मक कदम उठा रहे हैं। मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के माध्यम से भी लोगों को आ, किस प्रकार उनका व्यवसाय सेटल हो और अपने व्यवसाय में दो चार लोगों को रोज़गार दे, इसकी भी चिंता बिहार की सरकार कर रही
सर, बिहार सरकार में ये ऐसा मतलब रोजगार क्या है कि बार बार उन्हें एक ही रोजगार के लिए वैकेंसी आती है, फिर फॉर्म रिजेक्ट होता है, फिर एग्ज़ाम होता है, फिर
है। मैंने आपको बताया ना, मैंने आपको अभी बताया, शायद आपने उसको नहीं ठीक से ये किया। मैंने आपको बताया कि कई बार कई वैकेंसी निकलती है, अब विभाग सह वैकेंसी निकलता है, उनको अलग अलग उनकी उनको रिक्रूट करने वाली एजेंसी अलग अलग है और कई बार किसी कारण से कोई परेशानी अगर आया तो कुछ लोग उसमें से कोर्ट चले जाते हैं और उनके नहीं, निश्चित कई बार जब कोर्ट में जब मामला होगा तो कोर्ट का जब तक जजमेंट नहीं आएगा उस पर तो हम कोई प्रतिक्रिया नहीं दे सकते हैं ना।
तो सर सात साल लग जाएगा एक वैकेंसी के।
अब कोर्ट की जब तक जजमेंट नहीं आएगी उसमें सरकार कोई निर्णय नहीं ले सकती है। इसके कारण कई बार सरकार को बाध्य होकर के रुकना पड़ता है।